Authentic Christmas plum cake जो आप घर में आसानी से कैसे बनाओगे वो मैं इस वीडियो में बताऊंगी। और वीडियो में आगे जाने से पहले मेरे चैनल पे आप न्यू हो तो मेरे चैनल पे नीचे दी हुई लाल बटन का सब्सक्राइब लिखा हुआ लाल बटन क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि मैं अच्छे अच्छे न्यू न्यू रेसिपी आप सबके लिए लाते रहूँगी, जो आप बहुत ही आसानी से घर में बना लोगे। तो आगे बढ़ते हैं हम वीडियो की तरफ।
plum cake में ढेर सारे नट्स होते हैं। मैं यहाँ आलमंड और काजू छोटे छोटे टुकड़ा में काट के ली हूँ, किशमिश ली हूँ, टूटी फ्रूटी दो कलर का ली हूँ, मगजदाना ली हूँ और काला जो किशमिश होता है वही वाला ली हूँ थोड़ा सा, और फिर खजूर ली हूँ छोटा छोटा काट के, और ऑरेंज जूस में इसे सोक करने के लिए रख देंगे। इसे ओवरनाइट आप रख सकते हो, पाँच से छः घंटा मिनिमम आप एक घंटा इसे सोक करके रख दें। नेक्स्ट हमको क्या करना है, कैरमल बनाना है। तो इसलिए मैं तीन चौथाई कप चीनी ली हूँ यहाँ, और गैस का फ्लेम हाई कर देना है और लगातार इसे चलाना है। चलाते चलाते जब आपका चीनी पिघल जाए तब आप क्या करेंगे, गैस का फ्लेम सिम कर देंगे और इसका कलर जब गोल्डन हो जाए तब धीरे से आपको पानी डालना है, छिटक के नहीं तो आ जाता है। और ये जब फिर उबल के आ जाए तो ये तैयार हो जाता है। अब केक का बैटर बना लेना है, इसलिए एक छलनी का ऊपर आपको मैदा डालना है। एक कप मैदा ली हूँ मैं यहाँ, और मैदा को छान लेना है। छान लेने का बाद आपको पाउडर मिल्क लेना है तीन चम्मच। ये ऑप्शनल है, आप नहीं भी ले सकते हो, स्किप भी कर सकते हो। अब हम एक चौथाई कप मिल्क, एक चौथाई कप रिफाइंड ऑयल लेना है। इसमें अच्छा तरह से इसे मिक्स कर देना है और हम मिक्स कर देने का बाद हम इसमें डालेंगे
कैरामल को, जो आप एक साथ में नहीं डालना है, इसे दो या तीन स्टेज में डालना है और डा, डालने का बाद इसे अच्छे तरह से मिक्स कर लेना है। देखिए ये गाढ़ा है तो फिर मैं इसमें थोड़ा सा डाल दे रही हूँ। जितना जो जितना ज़रूरत हो आप उतना ही डालें और अच्छा तरह से बैटर के साथ मिक्स कर ले। फिर सोक किए हुए नट्स को हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम डाल दिए और डाल देने का बाद इसे अच्छा तरह से आपको मिला लेना है। अच्छा तरह से मिला लेने का बाद हम इसमें एसेंस डालेंगे। तो हम इसमें वनीला एसेंस डाल दिए और वनीला एसेंस डालने के बाद भी फिर आपको मिक्स करना है। और यहाँ मैं इलायची का पाउडर और दालचीनी का पाउडर ली हूँ, आप ये इसकी भी कर सकते हो, लेकिन इसमें अच्छा फ्लेवर आता है। ये पाउडर मेरा घर में बना हुआ था तो मैं डाल दी हूँ, आपके पास नहीं रहे तो आप बना सक बना के ले सकते हो। आखिर में इसमें बेकिंग पाउडर डालना है एक चम्मच, और बेकिंग पाउडर डालने के बाद इसे अच्छा तरह से मिला ले और इसका कंसिस्टेंसी देख लीजिए। फिर उसके बाद एक केक टिन लेना है और उसमें मैं पहले से ही बटर पेपर डाल के रख दी थी ग्रीस करके और इसे थोड़ा सा टैप कर लेना है। और कढ़ाई में मैं बनाऊंगी तो कढ़ाई को पहले से चूल्हा में बैठा दी थी, ये गर्म हो गया है। और कढ़ाई के ऊपर आपको कुछ भी रखना है, एक ठो कटोरी हो कुछ भी, उसका ऊपर टिन को रख देना है। केक टिन को सीधा कढ़ाई के ऊपर नहीं बिठाना है। और देखिए मैं यहाँ डेकोरेट नहीं की हूँ, बिल्कुल अभी डेकोरेट नहीं करूँगी मैं, आधा घंटा बाद इसको खोलूँगी और आधा घंटा बाद ही मैं डेकोरेट करूँगी, क्योंकि अभी डेकोरेट करने से ये अंदर में सारे नट्स चला जाएगा, आपका ऊपर में कुछ नहीं होगा। आधा घंटा बाद मैं जब खोली हूँ, देखिए केक कितना फूल के ऊपर में आ चुका है। और अब डेकोरेट करने के लिए मैं काजू डाल दे रही हूँ। अब जो भी आपका मनपसंद नट्स है आप डालें। ब्लैक किशमिश डाल रही हूँ और चेरी भी मैं डाल दूँगी। फिर मैं मगज़दाना भी इसका ऊपर डालूँगी और कवर कर दूँगी फिर से दस मिनट के लिए। फिर से दस मिनट बाद हम कवर खोल के जब देखेंगे, देखी कि ये इसका ये नट भी अंदर चला गया था, तो फिर मेरे को दोबारा ऊपर से कुछ नट्स ऐड करना पड़ा। तो मैं फिर टूटी फूटी थोड़ा सा डाल दी थी ऊपर में और ये थोड़ा सा बाकी है और मैं पाँच मिनट के लिए रख दी ढक्कन लगा के। अब भी चेक करूँगी, इसका कलर भी बढ़िया आया है। और इसे चेक करने के लिए एक टूथपिक आप ले लें और इसे अंदर में दबाए और देखिए इसका, इसमें तो कुछ केक नहीं लगे हैं तो आप समझ जाएंगे आपका केक बन गया है। इसको हम चूल्हा से उतार लेंगे और ठंडा होने के लिए कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। और देखिए मैं निकाल के लाई हूँ और ये ठंडा हो गया है। चाकू का मदद से इसको डीमोल्ड करने के लिए पहले हम चाकू का मदद से साइड साइड से ऐसा कर देंगे ताकि ये आसानी से निकाल के आ जाए। और फिर हम क्या करेंगे, केक का टीन को पलट देंगे एक प्लेट का ऊपर। मैं जैसा कर रही हूँ ऐसा करके आप पलटिए और थोड़ा सा टैप करें। टैप करने के बाद ये आसानी से ऊपर में आ जाएगा। और बटर पेपर को अब निकाल लीजिए धीरे धीरे और हमारा केक बनके तैयार हो गया है।
केक बनने में एक घंटा लगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करने ना भूले। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।